Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए IRFC IPO या फिर INDIGO paints. आपके मन में क्वेश्चन जरूर होगा, यार बैक टू बैक आईपीओ आ गए, अब कौन से आईपीओ में APPLY करूँ, कितने लॉट APPLY करूँ, क्या gmp का रेट चल रहा है, क्या डिटेल्स चल रही हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में जरूर होंगे। तो इन क्वेश्चंस को देखते हैं, साथ के साथ इन दोनों आईपीओस को देखते हैं, gmp रेट देखते हैं छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और आईपीओ में APPLY जरूर करना है, इसके लिए हमारा एक वीडियो ऑलरेडी क्रिएटेड है, चाहे कोई सा भी आईपीओ हो, आप देख के संभल के उसमें APPLY कर सकते हो अपनी सूझबूझ रिस्क को मैनेज करके। उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उस वीडियो को देखिए तसल्ली से, आपको डिटेल्स क्लियर हो जाएंगी। बट अभी फिलहाल इन दो आईपीओस की बात करते हैं और सीधे आपको लेके चलता हूं आईपीओस के ऊपर। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन रहेगी। और आईपीओ की लेटेस्ट अपडेट, कितना सब्सक्राइब हो गया, क्या हो गया, एलिजिबल क्राइटेरिया पार हुआ नहीं हुआ, सब कुछ आप, आपको लास्ट डे अपडेट करते हैं आईपीओ के। और Telegram Channel पे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, आप Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हो। सबसे पहले देखिए ये बेक्टर्स फूड का आईपीओ है। इसका टोटल सब्सक्रिप्शन जब आप देखोगे मात्र कितना है, मात्र का कह रहा हूँ देखिए 200 गुना टोटल सब्सक्रिप्शन, मतलब रिकॉर्ड तोड़ सब्सक्रिप्शन यहाँ पे देखने को मिला। रिटेल का सब्सक्रिप्शन 29 टाइम्स। आप न केवल इस आईपीओ को पिछले 2020 में जो आईपीओ गए हैं अभी 6-7 महीनों के अंदर लास्ट, और उसमें आईपीओ देख लीजिए, सब्सक्रिप्शन धमाकेदार, लिस्टिंग गेन धमाकेदार, लिस्टिंग गेन के बाद कुछ ऊपर गए हैं तो कुछ नीचे भी गिरे हैं, लेकिन लिस्टिंग गेन ही उन्होंने आपको डबल डबल पैसा करके दिया, उससे बढ़ के और क्या ही चाहिए होता है। ये देखिए, ये एग्जाम्पल मैंने आपको दिया किसका है, ये बेक्टर्स फूड। उसके अलावा आप देखिए बर्गर किंग, और आप देखिए मजगन डॉक, आप देखिए यहाँ पे आई आ, इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन का अब आपके सामने आईपीओ आ रहा है। तो आप कहोगे यार इसको APPLY किया जाए या फिर INDIGO paints को। तो मैं आपको एक बात बता दूं, यहाँ पे आईपीओ पुरानी हिस्ट्री आपने देखी, जबरदस्त रेस्पॉन्स दे रहे हैं, लिस्टिंग गेन दे रहे हैं, लेकिन एक चीज कॉमन होती है, वही आईपीओ अच्छा लिस्टिंग गेन देता है जिसका सब्सक्रिप्शन अच्छा होता है। तो आपके पास जो स्ट्रेटजी होती है, वो स्ट्रेटजी जो हम यूज करते हैं, जो हमारे से जुड़े हुए मेंबर्स यूज करते हैं, उस स्ट्रेटजी को हम कहते हैं टू पीएम स्ट्रेटजी, यानी कि लास्ट दिन दो बजे का डाटा देखो, उसके बाद ही APPLY करो। सबसे बढ़िया, सबसे मैं कहूँ बेहतरीन स्ट्रेटजी है, रिस्क फ्री स्ट्रेटजी है, जिसमें आपका रिस्क ना के बराबर होता है। जब आपको दिखता है सब कुछ अच्छा अच्छा है तभी आप APPLY करते हो। कोई ऐसा तो है नहीं भाई फर्स्ट डे फर्स्ट आवर का शो आपने यहाँ पे उस टाइम पे APPLY कर दिया तो आपको मिल जाएगा। सब कुछ सेम होना है जो आज APPLY करो या लास्ट आवर में। जैसे Q I B, N I I जैसे बड़े बड़े लोग APPLY करते हैं, उसी तरीके से आपको भी APPLY करना है। अब IRFC में सब-, सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि इसके फंडामेंटल्स बहुत ही स्ट्रांग है, बहुत ही स्ट्रांग। इसका अगर आप प्रॉफिट ग्रोथ देखो, ये देखिए प्रॉफिट ग्रोथ देखो, रेवेन्यू ग्रोथ देखो, तो आप फैन होने वाले हो। ये ऐसा IPO है। देखिए इसके एसेट्स को देखो, इसके रेवेन्यू को देखो, लेकिन इसमें और भी अच्छी बात यह कि ये IPO बहुत ही सस्ती प्राइसिंग में है। सस्ती इन द सेंस शेयर का प्राइस 25 से 26 रुपये पर शेयर है। कितना है? 25 से 26 रुपये। तो आपको जब अप्लाई करोगे आप देखोगे अच्छा सब्सक्रिप्शन हो गया तो फिर 25 की बिडिंग तो करनी ही है, सीधे कट ऑफ प्राइस 26 पे टिक मारना है। अगर आप 25 की बिडिंग कर लोगे और ऑलरेडी ओवर सब्सक्राइब हुआ है, क्योंकि आप लास्ट दिन 2 बजे अप्लाई करें और आपको पता है कि ओवर सब्सक्राइब हुआ या नहीं हुआ, तो अगर ओवर सब्सक्राइब हो गया तो 25 की कभी बिडिंग ना करें, क्योंकि फिर आपको मिलने के चांसेस और खत्म हो जाएंगे। बीएसई एनएसई दोनों एक्सचेंज पे आएगा। लॉट साइज है 575 से लेके 575 का ये लॉट साइज है, तो पूरा प्राइस जो पड़ता है अमाउंट वो 14,950 का पड़ता है, 14,950 का। डेट्स मंडे यानी कि कल की डेट को ये ओपन होगा और 20 को क्लोज होगा। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे इन 3 दिनों में ये IPO आपके सामने रहेगा। लेकिन लेकिन क्या इस IPO की सारी चीज़ें हमने देखी, बेहतरीन आपको लग रही है, बट IPO APPLY करना मुझे सबसे अच्छा तभी लगता है जब अच्छा सब्सक्रिप्शन हो जाए। टू पीएम स्ट्रेटेजी जो हमारी है, कितना 8 से 10 गुना का बैरियर जो हमारा पार होता है तभी स्टॉक का यहाँ पे लिस्टिंग गेन के लिए तैयार होता है। 2 बजे 8-10 गुना हो जाए तो भाई आप अप्लाई कर सकते हो, ये हमारा मानना है। यहाँ पे बहुत कम एक्सेप्शन यहाँ पे मिली है, क्योंकि जैसे मैं आपको बार बार कहता हूँ स्टॉक मार्केट में एक आध एक्सेप्शन आपको जरूर मिल जाएंगी जब मार्केट की कंडीशन बद से बदतर हो थी, जैसे लास्ट ईयर मार्च के टाइम पे जब बद से बदतर थी, एसबीआई कार्ड का IPO आया था, सब्सक्रिप्शन अच्छा हुआ था, उसके बावजूद उसने आपको उस तरीके का लिस्टिंग गेन नहीं दिया था, क्योंकि मार्केट की कंडीशन बद से बद से बदतर थी और वो हमारे एक्सेप्शनल क्राइटेरिया में शामिल हो गया। इसीलिए 95% से ऊपर के चांसेस होते हैं कि इस एरिया, इस लेवल को कोई पार कर दे तो फिर वो बहुत बढ़िया। और Demat account, अलग-अलग Demat account से ओपन कर, कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी आपको लिंक्स दिए हुए हैं, तो आपका चांसेस और बढ़ जाता है। अब रिसेंटली IRFC ने 1300-1400 करोड़ अभी 31 एंकर इन्वेस्टर से यहाँ पे IPO से पहले और उठा लिए, मतलब माल उठाया जा रहा है यहाँ पे देखिए, और कितने पैसे उठा लिए, ऑलमोस्ट 1389 करोड़। अब बाकी जो है वो IPO में आएंगे। लेकिन उसके अलावा अब मैं आपको इसके gmp रेट के ऊपर लेके चलता हूँ। gmp यानी कि ग्रे मार्केट प्रीमियम में क्या भाव चल रहा है IRFC का, ये देख सकते हो आप। IRFC के अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो यहाँ पे अभी कोई ज़्यादा चेंजेस ग्रे मार्केट प्रीमियम में IRFC में नहीं देखने को मिल रहे हैं। ये मात्र 1.5 से 2 रुपया देखने को मिल रहा है। 1.5 से 2 रुपये का ये मतलब है कि आपका जो 26 रुपये के ऊपर का प्राइस है उतना, तो अब ये मान के चलिए कि सीधे सीधे 10% के आसपास का अभी इसका gmp देखने को मिल रहा है। बाकी gmp जो देखने को मिलेगा ग्रे मार्केट प्रीमियम वो इसके सब्सक्रिप्शन के ऊपर डिपेंड करेगा कितना सब्सक्राइब हो गया, लेकिन फिलहाल कोई अच्छा gmp इसका नहीं दिख रहा है अच्छे फंडामेंटल होने के बावजूद। लेकिन जब मैं बात करता हूं INDIGO paints, अब आ जाते हैं INDIGO paints पे। अब जरा ध्यान से देखिए, INDIGO paints के ऊपर हम आते हैं तो यहाँ पे क्या सिचुएशन है INDIGO paints की।
जब INDIGO paints की बात आती है तो आप हमेशा इसके पीयर ग्रुप के स्टॉक कौन से होंगे पेंट इंडस्ट्रीज के, Asian Paints, Berger Paints, Nerolac Paints. अब INDIGO paints आपके सामने आया है। INDIGO paints के अगर आप डिटेल देखो तो यहाँ पे इसका रेवेन्यू ग्रोथ जिस तरीके से आपने IRFC का देखा, इसका रेवेन्यू ग्रोथ मुझे और भी बेहतरीन क्वालिटी का लगा, पॉजिटिव लगा। और आप खुद ही इसके फंडामेंटल्स को देख सकते हो, एसेट्स को देखिए, रेवेन्यू ग्रोथ को देखिए और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 12 करोड़, 26 करोड़, 47 करोड़, तो मतलब बहुत ही बढ़िया ये नंबर्स यहाँ पे देखने को मिले हैं। प्रॉफिटेबिलिटी, एसेट्स और यहाँ नहीं तो मैं ये कहूँगा इसकी ओपनिंग डेट। अब बात आती है दोनों का जो है बीच में मिक्स एंड मैच हो रहा है, मतलब आपको दोनों में से अगर आपके पास चौदह हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये हैं तो एक ही में एक लॉट अप्लाई कर सकते हो, इस तरीके से सिचुएशन बन जाती है। तो आपके मन में तब क्वेरी आती है कौन सा अप्लाई करें। तो अगर आप यहाँ पे देखो ऑलमोस्ट जनवरी 20 को जब वो क्लोज हो रहा है, ये ओपन हो रहा है, और 22 को ये क्लोज हो रहा है, यानी कि वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे इसकी बारी है। तो इसको जब आप अप्लाई करोगे तो 22 को लास्ट दिन है, वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यहाँ पे अगर देखते हो प्राइस वही 4900, क्योंकि हमारे हमेशा एक लॉट आईपीओ का रेट 15,000 से नीचे ही होता है या 15,000 के आसपास ही होता है। और अगर इसकी शेयर्स की बात करें तो यहाँ पे मात्र 10 शेयर है। और अगर आपको यहाँ पे बिडिंग नहीं करनी, ओवर सब्सक्रिप्शन होता है, तो याद रखें इस, इस चीज़ को 1490 का आपका ये एक शेयर बैठने वाला है। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये आईपीओ आपको धमाका देने वाला है। फंडामेंटल जरूर अच्छा है, लेकिन इस में एक पॉजिटिविटी जो है इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम देख सकते हो आप, इस स्टॉक का ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत ही बढ़िया जा रहा है। और उस बढ़िया के साथ साथ ये देखिए अब आप 840 से लेके 850 के बीच में, मतलब सीधे सीधे क्लियर है कि 10 शेयर का ये लॉट है और आपको अभी से ये क्लियर कर दिया इसने। आज की डेट में अभी तक आईपीओ उस रेट पे पहुंचा भी नहीं है कि भाई साढ़े आठ हज़ार अगर आपको आईपीओ मिलता है तो पर लॉट की इतनी कमाई आपकी तय है। अब आपको यार ये तो 50 से 60% के बीच बैठता है। तो देखिए आईपीओ में सबसे इंपॉर्टेंट बात है किस्मत फैक्टर आपका प्ले करता है, बट किस्मत फैक्टर तो तभी काम आएगा ना जब आप आईपीओ खुद अप्लाई करोगे। इस चीज़ को ध्यान दें, जब आप आईपीओ अप्लाई करोगे तभी किस्मत फैक्टर जो है प्ले करेगा, अदरवाइज वो प्ले नहीं करेगा। इसीलिए पहला स्टेप होता है आईपीओ में कि आपका एप्लीकेशन, और एक जो फैक्टर हर किसी को जब उनका लॉट उनको एलोकेट नहीं होता, आईपीओ अलॉटमेंट नहीं होता आईपीओ, तो वो इमोशनली उसको ले जाते हैं और अप्लाई करना छोड़ देते हैं। लेकिन मेरा ये मानना है कि आईपीओ को आप इस तरीके से मानिए कि भाई एक दो मिनट की आपको चाय पीनी है और चाय पीते हुए बस आपको अप्लाई करना है, क्योंकि स्टार्टिंग के टाइम पे जब आप नए नए हो तब आपको टाइम लगता है आईपीओ अप्लाई करने में, लेकिन एक बार आपने अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया फिर आपकी वो प्रोसेस सेट हो जाती है, ऑटोमेट हो जाती है कि भैया ये आपके रे क्रेडेंशियल सेट किया, और चाहे वो नेट बैंकिंग से कर रहे हो, आपको विद इन टू मिनट्स आप एक दो अकाउंट से अप्लाई कर लेते हो, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। इसीलिए आईपीओ अप्लाई करने को एक मैं कहूँगा एक हेडेक काइंड ऑफ ना समझें और उसको इमोशनली उससे अटैच ना होएं। बस आपका काम है अप्लाई करके छोड़ दें, क्योंकि हमने यहाँ पे देखा है बहुत सारे लोग जिनको बर्गर किंग नहीं मिला तो बैक्टर्स मिल गया, कैमकॉन नहीं मिला, राउट मोबाइल मिल गया। तो इस तरीके से अलग अलग टाइम पे अलग अलग मिलते रहते हैं। और चांसेस बढ़ाने हो तो वन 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 की स्ट्रेटेजी को यूज करें, यानी कि एक Demat account एक पैन से लिंक्ड और एक लॉट ओनली, पैसा भी ज़्यादा ब्लॉक नहीं होता और चांसेस भी बढ़ जाते हैं, क्योंकि एक पैन कार्ड को यूनिक कंसिडर किया जाता है। इसीलिए हमेशा साल में बहुत सारे आईपीओ, अभी एलआईसी का आईपीओ है, रेलटेल का आईपीओ है, ऐसे बहुत सारे आईपीओ आते रहेंगे। तो आपको क्या करना है, अपने Demat account खोल के तैयारी करें। अपने तो आपके पास होंगे, लेकिन फैमिली मेंबर्स के नाम पे जरूर एक एक ओपन करके, एक दो ओपन करके रखें। जितने चांसेस आप बढ़ा सकते हो उतनी अच्छी बात है। पैसा ज़्यादा ब्लॉक ना हो, इसीलिए एक एक लॉट, क्योंकि ओवर सब्सक्राइब हो रहा है तो एक लॉट भी अप्लाई कर दिया तो वो बढ़िया रहता है। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.